अस्सलाम वालेकुम क्लास। तो आज हमारे पास है एक न्यू चैप्टर या कह सकते हैं कि न्यू टॉपिक जिसमें हम बेसिकली सर्चिंग एंड सॉर्टिंग से रिलेटेड एल्गोरिथम कवर करने वाले हैं। ठीक है, ये भी सी एल ओ वन को ही बिलोंग करता है टॉपिक। कलर कोडिंग से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हम ए, ए, और इसमें जो है ऑरेंज कलर जो है ये भी बता रहा है कि ये सब सी एल ओ वन के टॉपिक है। ठीक है, सर्चिंग एंड सॉर्टिंग हमारा टॉपिक है। तो इसमें हम देख लेते हैं कंटेंट्स क्या है हमारे पास। बेसिकली सर्चिंग है और सर्चिंग के लेक्चर में हमारे पास इतने कंटेंट्स नहीं है, दो ही एल्गोरिथम हम कवर करेंगे, linear search and binary search. उसके बाद एक सॉर्ट ऑफ कह सकते हैं टाइप ऑफ सर्चिंग कह लें या डेरिवेटिव ऑफ सर्चिंग हमारे पास मौजूद है। हैशिंग का टॉपिक है, इस पर हमारे पास हैं दो लेक्चर कम अज़ कम इस पर कवर करेंगे। और फिर उसके बाद सॉर्टिंग है हमारे पास और इसमें हमारे पास काफ़ी सारे एल्गोरिथम आ जाते हैं। तो सॉर्टिंग का टॉपिक इसमें हमारे पास ज़्यादा कंटेंट्स हैं, सर्चिंग में हमारे पास कम है और इसके अलावा हैशिंग में भी हमारे पास काफ़ी कुछ है। तो कुछ डिस्क्रिप्टिव किस्म का हमारे पास ये चैप्टर मौजूद है और इम्पोर्टेंट भी है। बहुत सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे, तो आप लोगों की जो है इसमें अटेंडेंस भी रिक्वायर्ड है और आपका अटेंटिव होना भी रिक्वायर्ड। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सर्चिंग से। तो सर्चिंग हमारे पास क्या है, पहले तो कुछ थ्योरी देख लेते हैं। अच्छा, उससे पहले ये लेक्चर नंबर सेवन है हमारा, just to make sure the count. और सर्चिंग में हमारे पास क्या है, द होता क्या है सर्चिंग का प्रोसेस, ऐसा प्रोसेस जिसमें हम क्या करते हैं, चेक करते हैं और फाइंड करते हैं एक कलेक्शन में किसी पर्टिकुलर एलिमेंट को। ठीक है, the process of checking and then finding an element from a list of element is called searching. ठीक है, आपको यानी आपका ऐसे एक डेटा सेट है और आपको उसमें से कोई पर्टिकुलर डेटा ढूंढना है, तो उस प्रोसेस, जिस प्रोसेस के थ्रू आप ढूंढेंगे उसे कहा जाता है सर्चिंग। इट्स लाइक कि से मैं क्लास में फिजिकली बैठा हूँ और मुझे पता करना है से roll number one zero one zero one कौन है, तो अगर मैं ढूंढना चाहूँगा तो मुझे उसको सर्च करना पड़ेगा। ठीक है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। क्लास में तो मेरे पास बड़ा आसान सा तरीका ये है कि मैं ब्रॉडकास्ट कर दूंगा one zero one zero one, वो कहेंगे सर प्रेजेंट सर, तो इस तरीके से वो तो ब्रॉडकास्ट है। लेकिन कंप्यूटर में मैं ऐसे नहीं कर सकता। ठीक है, कंप्यूटर ऐसे नहीं कर सकता। कंप्यूटर का सारा डेटा एक साथ नहीं बैठा हुआ, वो देख नहीं सकता, वो ब्रॉडकास्ट नहीं कर सकता। वो तो डिसाइड करेगा कि डेटा कंपैरिजन की बेस पे वो चेक करेगा कि भाई ये डेटा मैच हो रहा है या नहीं। अगर मैच होता है तो वो सक्सेस आ जाएगा रिजल्ट, अगर नहीं मैच होता तो वो कहेगा move to the next one. तो इस तरीके से कंप्यूटर जो है सर्चिंग करता है। ठीक है, इसीलिए खबर चेक करेगा, चेक करने के बाद देखेगा कि वो एलिमेंट उसे मिल गया है या नहीं, जो डिज़ायर्ड एलिमेंट है जिसे वो तलाश कर रहा है।
ठीक है, तो कंप्यूटर ब्रॉडकास्ट नहीं कर सकता, कंप्यूटर को स्टेप बाय स्टेप एक एक करके करना होगा। यानी अगर मैं ये क्लासरूम वाला सिनेरियो बताऊँ, कंप्यूटर को सॉल्व करना हो तो कंप्यूटर दो वो तरीके से तो कर सकता है। चलिए मैं आसान तरीका बता देता हूँ। तरीका क्या है कि क्लास में सब स्टूडेंट बैठे हुए हैं, मैं एक एक करके सब स्टूडेंट से पूछना शुरू करूँगा कि क्या आपका रोल नंबर one zero one zero one है। तो पहले से पूछूंगा, जो मेरे सबसे आगे बैठा होगा वो कहेगा नहीं है सर, मेरा नहीं है। फिर मैं दूसरे से पूछूंगा, नेक्स्ट वाले से, फिर उसके बाद नेक्स्ट एंड नेक्स्ट। ये यही प्रोसेस मैं करता जाऊंगा कंटिन्यूसली जब तक कि मुझे वो डिज़ायर्ड रोल नंबर मिल ना जाए। ठीक है, तो कंप्यूटर इस तरीके से काम करता है कि सब रिकॉर्ड से कंपेयर कराता है और कंपैरिजन की बेस पे कंक्लूड करता है कि आया मुझे डिज़ायर्ड एलिमेंट इस डेटा सेट में मिल गया है या नहीं मिल गया। अब आप कहेंगे सर इसकी कोई रियल एप्लीकेशन? बिल्कुल इसकी रियल एप्लीकेशन मौजूद है। अगर आप अपने अपने मोबाइल फ़ोन हो, स्मार्टफोन्स उठाएं और उसमें देख लें आप कॉन्टैक्ट लिस्ट, तो अगर आपको किसी को कॉल करनी है या किसी किसी भी से भी कांटेक्ट करना है तो आप अपने जाते हैं कॉन्टैक्ट ऐप में और वहाँ पे कुछ ना कुछ लिखते हैं। जो आप लिखते हैं वो रिकॉर्ड अगर आपके पास ऑलरेडी कॉन्टैक्ट लिस्ट में मौजूद है, मैच होता है तो वो सामने आ जाता है। यानी ये प्रोसेस जो आपने किया ये कहलाता है सर्चिंग। और ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती है कि जो नाम आपने सर्च किया वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में ना हो, तो उस केस में आप कहते हैं कि सर्च रिजल्ट जो है आपका नॉट फाउंड आया है, यानी फेल हो गया है, आपको वो एलिमेंट नहीं मिला जिसे आप ढूंढना चाह रहे थे। ठीक है, तो सर्चिंग की ये एप्लीकेशन आपने देखी, real time real life example है और बहुत ज़्यादा जगह सर्चिंग की ज़रूरत हमें पड़ती है क्योंकि डेटा है मेरे पास और ऐसे ही पड़ा हुआ है और मुझे जब उसे एक्सेस करना हो तो मैं किसी पर्टिकुलर डेटा को एक्सेस करना चाहता हूँ तो वो पॉसिबल कैसे होता है? सर्चिंग के थ्रू। मैं डेफिनेटली कोई ना कोई उस पर क्राइटेरिया लगाता हूँ कि मुझे ये वाला डेटा रिक्वायर्ड है या ये पर्टिकुलर मुझे रिक्वायर्ड है जो ए से शुरू होता है या जिसमें पूरा नाम से आतिफ आता है वो डेटा रिक्वायर्ड है। तो इस बेस पे मैं अपने डेटा में से कुछ मीनिंगफुल चीज़ें एक्सट्रैक्ट करता हूँ। तो विदाउट सर्चिंग डेटा को एक्सेस करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि डेटा तो एक तरीके से बल्क में है आपके पास बहुत सारा डेटा होता है। तो आप उसमें से किसी पर्टिकुलर डेटा एलिमेंट को एक्सेस करना चाहते हैं तो उसको एक्सेस करने का तरीका क्या होता है? सर्चिंग होता है। यानी आपको नहीं पता कौन सी इंडेक्स पे मौजूद है, आपको नहीं पता किस ऑर्डर में मौजूद है, तो आप उस पर सर्च का ऑपरेशन अप्लाई करते हैं और वो डेटा आपको मिल जाएगा या नहीं मिलेगा। अगर होगा उसके अंदर तो मिल जाएगा, नहीं होगा तो नहीं मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ी सी बात बताई हुई है, रीड कर देता हूँ। Let A is a linear, हम जिस कॉन्टेक्स्ट में सर्चिंग को करेंगे वो एक लीनियर एरे की उसमें है। ठीक है, let A is a linear array of say n element, उसमें एन एलिमेंट है, एन टेन भी हो सकता है, ट्वेंटी भी, हंड्रेड भी। If you want to find the presence of element data, से एक उसमें एलिमेंट है डेटा, कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जी इसका नेम हो सकता है in A, then we have to search for it. हम उस डेटा सेट ए के अंदर सर्च करेंगे और रिजल्ट हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो सर्च सक्सेसफुल आएगी, ठीक है, डेटा आपको मिल जाएगा अपने डेटा सेट के अंदर, या फिर अनसक्सेसफुल आ जाएगी और आपको डेटा नहीं मिलेगा। तो कीप इन माइंड सर्चिंग के हमेशा दो ही पॉसिबल आउटपुट होते हैं, डेटा फाउंड या not found. ठीक है, इसमें कोई तीसरा ऑप्शन नहीं होता। अच्छा, further based on the type of searching operation algorithm को क्लासीफाई किया जाता है जनरली दो ब्रॉड कैटेगरीज। एक होते हैं सीक्वेंशियल सर्च, ठीक है, जो अभी एग्जांपल मैंने आपको दी कि मैं एक एक करके एलिमेंट बाय एलिमेंट कंपेयर करना शुरू करूंगा और तब तक कंपेयर करता रहूंगा जब तक कि मुझे अपना डिजायर्ड रिजल्ट मिल ना जाए, यानी सक्सेस का केस, या फिर तब तक करता रहूंगा जब तक कि सारे स्टूडेंट से मैं पूछ ना लूँ आपका रोल नंबर ये, आपका रोल नंबर ये, और मुझे वो डेटा ना मिले, यानी फेलियर का केस। तो ये जो मैंने आपको तरीका बताया था सीक्वेंशियल सर्च वाली एग्जाम्पल, इसके हमारे पास एक रियल एल्गोरिथम मौजूद है जो कि कहलाता है लीनियर सर्च एल्गोरिथम। ठीक है, सिंपलेस्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका ये है। ठीक है, then second type हमारे पास आता है इंटरवल बेस्ड सर्चिंग एल्गोरिथम। इसमें क्या होता है कि इसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। ये बेहतर होता है पहली बात तो लीनियर सर्च या सीक्वेंशियल सर्च एल्गोरिथम से, ठीक है, लेकिन इसकी कुछ रिक्वायरमेंट ये है कि इसमें डेटा को आपको सॉर्टेड प्रोवाइड करना पड़ता है। ठीक है, अगर तो आपका डेटा सॉर्टेड है तो ये एल्गोरिथम बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा, इतना अच्छा, यानी सर्चिंग का कॉस्ट कम हो जाएगा अगर डेटा ऑलरेडी सॉर्टेड है। और यूजुअली डेटा हमारे पास सॉर्टेड ही होता है, हमने डेटा को किसी न किसी पर्टिकुलर फैशन में ही अरेंज किया होता है, असेंडिंग में या डिसेंडिंग में, इस तरीके से। तो फिर हमारे पास प्रेफर्ड एल्गोरिथम क्या होता है कि हम सीक्वेंशियल सर्च के बजाय उस पर interval based search algorithm apply करें। ठीक है, इसकी एक एग्जांपल है हमारे पास जो हम अब आज ही कवर करेंगे, वो है Binary Search एल्गोरिथम। ठीक है, और दोनों को कंपेयर भी करेंगे, दोनों में क्या, कौन सा एल्गोरिथम बेहतर है ये आप लोग मुझे खुद बताएंगे आज के कैसे आपने डिसाइड किया। मैं सिर्फ बताऊंगा बेहतर और रीज़न आप बताएंगे कि क्यों बेहतर कह रहा हूँ। ठीक है, तो सर्चिंग में हमारे पास ये दो बेसिकली एल्गोरिथम है जो आज हमने कवर करने हैं, linear search and binary search. तो चलिए देख लेते हैं एक एक करके। लीनियर सर्च की बात की जाए, ठीक है, एज नेम इम्प्लाइज, नाम ही बता रहा है कि आप इसमें ईच एलिमेंट ऑफ एरे को रीड करते हैं वन बाय वन और चेक करते हैं अगेंस्ट your desired element. अगर तो वो परफेक्ट मैच हो जाता है तो आप कहते हैं कि एलिमेंट फाउंड, और अगर मैच नहीं होता है और पूरा का पूरा एरे आप टेस्ट कर चुके होते हैं तो आप कह देते हैं एलिमेंट not found. ठीक है, यहाँ पे यही कहा जा रहा है a search will be unsuccessful if all the elements are read and the desired element is not match या not found. आपने हर एलिमेंट को टेस्ट कर लिया, उसके अगेंस्ट चेक कर लिया, लेकिन आपको रिजल्ट नहीं मिला।
ठीक है, इस एल्गोरिथम का यहाँ पे सिंटेक्स दिया हुआ है और सिंटेक्स वही हमेशा जब भी कोई एल्गोरिथम एरे के लिए होता है, मैंने आपको बताया था एक एरे चाहिए होता है, उसे एरे की लेंथ मस्ट चाहिए होती है, क्योंकि एरे को आप लेंथ के बगैर एक्सेस नहीं कर सकते। ठीक है, इन लेंथ हमारे पास न्यू समझ लें सी या सी प्लस प्लस में लेंथ डायरेक्टली नहीं हमें मिलती, हमें एरे के लिए लेंथ खुद से जो है बतानी पड़ती है, उसका ट्रैक खुद से रखना पड़ता है। तो डेटा एक लीनियर एरे है, ठीक है, N length of that array है और आइटम वो डेटा जिसे मैं इस एरे के अंदर सर्च करना चाहता हूँ। ठीक है, आइटम वो एलिमेंट या डिज़ायर्ड एलिमेंट जिसे मैं इस डेटा के अंदर सर्च करना चाहता हूँ। और हमेशा आपके सर्चिंग एल्गोरिथम का रिजल्ट लोकेशन ही आता है। ठीक है, हमेशा आपके सर्चिंग एल्गोरिथम का रिजल्ट लोकेशन ही आता है। ठीक है, यानी अगर आपको डेटा मिल गया है तो आप उसकी लोकेशन या इंडेक्स रिटर्न करा देंगे कि भाई इस प्लेस पर ये डेटा मौजूद है, क्योंकि जब आप सर्च कर रहे थे आपको इंडेक्स नहीं पता थी, अगर पता होती तो आप तो उसे डायरेक्टली रीड कर लेते। इंडेक्स अननोन होती है और सर्च एल्गोरिथम का काम ये होता है कि आपके डिजायर्ड डेटा को की लोकेशन आपको प्रोवाइड कर दे। एक मतलब आपको इंडेक्स मिल गई, इसे फाइव आया तो आप डायरेक्ट एरे फाइव लिख के उस डेटा को एक्सेस कर लेंगे। तो दोनों केसेस में आपको पास लोकेशन रिटर्न होती है। ठीक है, सक्सेस के केस में तो चलें ठीक है, आपको लोकेशन मिल जाएगी, लेकिन फेलियर के केस में आपको क्या मिलेगा? जी क्लास, फेलियर के केस में आपको क्या मिलेगा? अच्छा, let's recall something here. Arrays से हम सब फेमिलियर हैं, हमने एरेज का टॉपिक भी कवर किया अभी रिसेंटली। तो मुझे बताइए कि एरे में जो इंडेक्सेस होती हैं, ठीक है, या यूँ कह लें कि एरे की जो पहला एलिमेंट होता है उसकी इंडेक्स क्या होती है, कोई बताएगा मुझे? फर्स्ट एलिमेंट ऑफ एरे की इंडेक्स क्या होती है? क्लास बहुत आसान सा क्वेश्चन है। एरे की फर्स्ट एलिमेंट की इंडेक्स क्या होती है? ज़ीरो, बिल्कुल ठीक है। सेकंड की क्या होती है? ठीक है, ज़ीरो से स्टार्ट होता है, सेकंड की वन, थर्ड की टू एंड सो ऑन। यानी अगर मैं आपसे कहूँ, इसको समराइज़ करना चाहूँ तो ये कह सकता हूँ कि एरे की इंडेक्स कभी भी नेगेटिव नहीं होती। तो क्या ये बात सही है?
एरे की इंडेक्स ऑलवेज पॉजिटिव नंबर्स में से ही होती है, ठीक है? कभी भी कोई नेगेटिव नंबर इंडेक्स में नहीं आता, ठीक है? ये बात क्लियर है? क्योंकि एरे में काउंटिंग ज़ीरो से स्टार्ट होती है और पॉजिटिव नंबर्स की तरफ जाती है, और अब तक आपके एक्सपीरियंस में कभी भी एरे के इंडेक्स में हमने नेगेटिव नंबर यूज़ नहीं किए, ठीक है? तो हम यही इंफॉर्मेशन यूज़ करते हैं और जिस जब हमारे पास जो है एरे का रिजल्ट सक्सेस आता है तो यहाँ पे कोई पॉजिटिव नंबर रिटर्न होता है, स्टार्टिंग फ्रॉम ज़ीरो से ऑनवर्ड कुछ भी हो सकता है। लेकिन जब मेरे पास फेल हो जाता है तो फेल के केस में मैं अपने कॉलिंग फंक्शन को या जिसने सर्च को स्टार्ट किया था, इनिशिएट किया था, उसको इशारा दे देता हूँ किसी नेगेटिव नंबर से। से मैं कोई भी नेगेटिव नंबर रिटर्न कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं कर रहा हूँ माइनस वन। अगर मैं कोई नेगेटिव नंबर लोकेशन में रिटर्न करता हूँ तो इससे मुझे ये इशारा मिलता है कि मेरे पास सर्च रिजल्ट नॉट फाउंड आया, ठीक है। तो हम ये तरीका लेके चलेंगे, बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड से तरीका है कि अगर लोकेशन एलिमेंट मिल गया तो वैलिड लोकेशन आएगी। वैलिड लोकेशन क्या होती है? ज़ीरो से लेकर ऑनवर्ड कोई भी पॉजिटिव नंबर। और अगर लोकेशन में कोई नेगेटिव नंबर रिटर्न हो गया तो इसका मतलब ये है कि एलिमेंट नॉट फाउंड, ठीक है। तो ये तरीका मैं यूज़ करूँगा, ठीक है। Simple and straight forward. Negative index का मतलब है एलिमेंट नॉट फाउंड, क्योंकि नेगेटिव इंडेक्स होती ही नहीं है। एल्गोरिथम यहाँ पे बड़ा सिंपल सा लिखा हुआ है कि आप स्टार्ट करें, वही बात है, पहले लोकेशन से। लोकेशन मैंने जैसे कि बताया कि वो लोकेशन जो मुझे रिटर्न करनी है, मैंने इनिशियली इसको क्या कर लिया है, माइनस वन, यानी इनिशियली मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ एलिमेंट नॉट फाउंड और मैं इसको माइनस वन लेके चल रहा हूँ। अगर मुझे कोई वैलिड लोकेशन मिल जाएगी या डेटा मिल जाएगा तो मैं इसको अपडेट कर दूंगा, वरना ये माइनस वन ही रहेगी। और लूप स्टार्ट करता हूँ और कहाँ तक जाता हूँ, लेस देन एन, यानी लास्ट एलिमेंट तक। और लास्ट एलिमेंट तक सिर्फ मैं क्या कर रहा हूँ, एक सिंपल सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा हूँ, अपने आइटम को चेक करता हूँ डेटा की हर वैल्यू से। डेटा ज़ीरो से चेक होगा पहले, फिर डेटा वन से चेक होगा, डेटा टू से चेक होगा, एंड सो ऑन। ये प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि ये कंडीशन ट्रू नहीं होती। चूँकि ये जब ऐसी कंडीशन ट्रू होगी तो देखें मैं लोकेशन को अपडेट कर दूंगा और साथ ही साथ मैं लूप को भी ब्रेक कर दूंगा, क्योंकि सर्च में अगर मुझे रिजल्ट मिल चुका है तो सर्चिंग में हमेशा एक ही पॉसिबल रिजल्ट आता है मेरे पास, ठीक है। सर्चिंग का काम है एक ही रिजल्ट को ढूंढना। अब हो सकता है मेरे डेटा सेट के अंदर दो रिकॉर्ड भी मौजूद हो, लेकिन ये जब पहला रिकॉर्ड इसे मिल जाएगा, पहला रिजल्ट मिल जाएगा, ये क्विट कर देते हैं, ठीक है। सर्च का एल्गोरिथम हमेशा एक इंडेक्स रिटर्न करता है, तो जो पहला वाला रिकॉर्ड होगा उसकी इंडेक्स रिटर्न हो जाएगी, क्योंकि उसके आगे ये चेक ही नहीं करता, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम कर रहा है, सिंपली लोकेशन को अपडेट करता रहता है, लोकेशन को अपडेट कर देगा उस वक्त जब ये कंडीशन मैट हो जाए, ट्रू होगी तो इफ लोकेशन अपडेट होगी और ब्रेक, अदरवाइज ये सिंपली क्या करेगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करके अगले एलिमेंट पे बढ़ता रहेगा, ठीक है। और स्टेप फाइव यहाँ पे दो तरीके से लिखा जा सकता है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिखा हुआ है, आप चाहें तो सिंपली यहाँ पे सिर्फ ये लिख सकते हैं रिटर्न लोकेशन, ठीक है, ये करना भी काफ़ी रहेगा। क्यों काफ़ी रहेगा? क्योंकि अगर मेरे पास ये वाली बात है कि लोकेशन अपडेट नहीं है तो लोकेशन की वैल्यू वैसे ही क्या है, माइनस वन है, और अपडेट हो जाएगी तो कोई पॉजिटिव नंबर होगा। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा चेक लगा के मैंने सिर्फ ये बात बताई हुई है कि अगर तो लोकेशन की इंडेक्स मेरे पास वही बात greater than equal to zero है, मैं एक्सप्लिसिटली कहना चाह रहा हूँ कि ये एक वैलिड इंडेक्स है, ठीक है, तो उस केस में मैं लोकेशन रिटर्न करूँगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो मैं माइनस वन रिटर्न कर रहा हूँ, यानी वही जो मैंने अभी आपको बात बताई थी कि मैं नेगेटिव नंबर रिटर्न करा दूँ। तो माइनस वन मैं एक्सप्लिसिटली भी करा सकता हूँ या सिंपली यहाँ पे ये जो मैंने माइनस वन लिख लिया है ये ये करा सकता हूँ। यानी अगर मैं यहाँ पे माइनस वन करा रहा हूँ तो ये मुझे इनिशियलाइज कराने की ज़रूरत नहीं है, ये ना भी कराऊँ तब भी काम चल जाएगा। लेकिन अगर मैं माइनस वन यहाँ लिख देता हूँ तो मुझे ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, जिसे मैं कट कर रहा हूँ ये लिखने की ज़रूरत नहीं है मेरे लिए, सिर्फ ये लिखना ही काफ़ी है जो लिखा हुआ है रिटर्न लोकेशन। तो दो तरीके से इम्प्लीमेंट हो सकता है, आ, मैंने दोनों को मिक्स करा हुआ है थोड़ा सा एक्सपेंड करने के लिए, लेकिन आप इसको दोनों तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि सक्सेस के केस में वैलिड इंडेक्स जानी चाहिए और फेलियर के केस में आपके पास कोई नेगेटिव नंबर जाना चाहिए। अच्छा, तो ठीक है, एल्गोरिथम मैंने समझा दिया, लेकिन let's see this algorithm in action. तो हम थोड़ा सा इसको आ, देख लेते हैं ये कैसे काम करता है। एक एग्जांपल देख लेंगे तो बात ज़्यादा समझ में आ जाएगी। ठीक है, तो लीनियर सर्च है, एक सिंपल आपके सामने एक एरे है और इसमें कितने एलिमेंट्स मौजूद हैं, पांच एलिमेंट्स मौजूद हैं, कितने भी हो सकते हैं, मैंने फ़िलहाल सिर्फ फाइव एलिमेंट्स लिए। और इसमें क्या करना मैं चाहता हूँ, मैं इसमें एक एलिमेंट ढूंढना चाहता हूँ और वो एलिमेंट कौन सा है, वो एलिमेंट है नाइन। ठीक है, मैं सर्च करना चाहता हूँ, यानी मेरा डिजायर्ड एलिमेंट क्या है, नाइन। मैं चेक करना चाहता हूँ नाइन इस एरे में मौजूद है या नहीं है। ठीक है, मैं एज ए ह्यूमन तो देखते ही बता दूंगा इसमें नाइन मौजूद है, लेकिन कंप्यूटर मैंने अभी बताया उसकी ना आंखें हैं ना वो इस तरह देख के बता सकता है, तो वो क्या करेगा, स्टेप बाय स्टेप कंपैरिजन करेगा। और स्टेप बाय स्टेप अगर उसने शुरू करना है एरे में तो जाहिर सी बात है एरे की पहली लोकेशन से स्टार्ट करेगा कंपेयर करना। तो मैं जो एलिमेंट ढूंढ रहा हूँ वो है नाइन, और ये जो मैंने नीचे नाइन के लिखा हुआ माइनस वन, ये चीज़ वो है जो मैं उसकी लोकेशन अपने पास सेव कर रहा हूँ। इनिशियली मुझे एलिमेंट नहीं मिला है तो मैंने लोकेशन को कर दिया माइनस वन और मैंने कंपेयर करना स्टार्ट किया। पहले मैंने कंपेयर किया पहले एलिमेंट से, क्या ये मैच है, क्या नाइन इक्वल्स टू फाइव है, नहीं, कंडीशन ट्रू नहीं होती, ये इक्वल टू नहीं है, तो मैं कहूँगा नहीं मुझे रिजल्ट नहीं मिला और मैं आगे बढ़ जाऊँगा। फिर यही काम मैं सेकंड एलिमेंट से टेस्ट कराऊंगा, मैं चेक करूँगा क्या नाइन इक्वल्स टू सेवन है, बिल्कुल नहीं, नाइन इक्वल्स टू सेवन नहीं है, तो ये भी मैच नहीं है, तो फिर मैं मज़ीद आगे बढ़ जाऊँगा। Then again मैं फिर चेक करूँगा क्या नाइन इक्वल्स टू टू है, नहीं, still not equals to two, nine और टू इक्वल नहीं है, यानी मैच नहीं हुआ, तो मैं मज़ीद आगे बढ़।
Then finally मेरे पास ये स्टेप आता है जहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ नाइन इक्वल्स टू नाइन, यानी मैं नाइन डेटा को ढूंढ रहा था एरे के अंदर और मुझे नाइन मिल गया है, तो it's a success, मुझे रिजल्ट मिल गया है। और जब रिजल्ट मिल गया है तो मैं अपनी लोकेशन को कर लूँगा अपडेट। अब मेरी लोकेशन माइनस वन नहीं रहनी चाहिए, बल्कि क्या हो जानी चाहिए चेंज होकर? जी क्लास लोकेशन क्या हो जाएगी चेंज होकर मेरी? एनीवन? लोकेशन मुझे अपडेट करनी है, क्या होगी अपडेट होकर? थ्री जी, ठीक है, ऑब्वियस था ये, लोकेशंस मैंने ऊपर लिखी हुई हैं, तो इसकी लोकेशन क्या होगी, इंडेक्स नंबर अपडेट हो जाएगा और थ्री हो जाएगा। और जैसे ही मैं मुझे एलिमेंट मिल जाएगा मैं लोकेशन को अपडेट करूंगा, मेरी लूप भी ब्रेक हो जाएगी, यानी मैं आगे थ्री से कंपेयर नहीं कराऊंगा क्योंकि रिजल्ट फाउंड, that's it, मेरा काम ख़त्म। और यहीं पे मैं कहूँगा लोकेशन रिटर्न और कह दूंगा एलिमेंट फाउंड हो गया और किस जगह मिल गया, लोकेशन नंबर थ्री पर मिल गया। ठीक है, ये सक्सेस का केस है। कोई भी डेटा हो सकता था, हो सकता है मैं थ्री को फाइंड कर रहा होता, हो सकता है टू सेवन फाइव, जो डेटा इसमें मौजूद है इन सब के लिए रिजल्ट आता सक्सेस, लेकिन डिपेंड करता है कितनी आइटरेशन बाद आता इस बात पे कि वो डेटा एलिमेंट मेरा कौन सी इंडेक्स में मौजूद है। शुरू में होता तो जल्दी आ जाता, आखिर में होता तो देर से आता, बीच में होता तो एवरेज टाइम लेता। तो it depends कि मेरा डेटा किस पोजीशन पर मौजूद है, उतना टाइम मेरा एल्गोरिथम लेगा और इवेंचुअली रिजल्ट अगर होगा तो आपको इंडेक्स मिल जाएगी या लोकेशन मिल जाएगी, और नहीं होगा तो नहीं मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे किसी को कोई कंफ्यूजन कि कैसे काम कर रहा था? अच्छा, कौन पूछ रहा है ये मुझसे माइनस वन वाली बात? माइनस वन का कॉन्सेप्ट वही वाली बात है, मैंने पूरी कहानी सुना दी और सुबह उठ के पूछा जाता है कि सर ये माइनस वन कौन था। ठीक है, अभी इतनी देर से यही बात बता रहा था कि माइनस वन एक नेगेटिव नंबर ये बताता है कि ये एक वैलिड इंडेक्स नहीं है, क्योंकि एरे की काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, हमेशा ज़ीरो से। तो ज़ीरो से लेकर ऑनवर्ड अगर कोई भी नंबर आता है तो इसका मतलब ये होता है कि मेरा रिजल्ट मुझे मिल गया है। और अगर मैं कोई ऐसा इंटीजर रिटर्न कराना चाहता हूँ कि जो मेरे एरे का पार्ट ना हो, तो वो हमेशा वही नंबर होगा जो एरे की इंडेक्स में कभी भी नहीं आता, यानी माइनस वन भी ले सकता हूँ मैं, माइनस टू भी ले सकता हूँ मैं, माइनस सेवन भी ले सकता हूँ मैं, माइनस का कोई भी नंबर ले सकता हूँ। तो ये इस बात की तरफ इशारा देते हैं कि अगर मेरा एल्गोरिथम कोई नेगेटिव नंबर रिजल्ट रिटर्न कर रहा है तो वो ये कह रहा है कि वैलिड इंडेक्स नहीं है, और वैलिड इंडेक्स नहीं है तो डेटा not found. सिर्फ माइनस वन से या नेगेटिव नंबर से मैं ये इशारा देना चाह रहा हूँ कि एलिमेंट not found. ठीक है, कोई भी माइनस का नंबर ले सकते हैं, मैंने माइनस वन ले लिया।
ठीक है, बात सिर्फ यही थी कि एरे की इंडेक्स, यानी अगर मेरा रिजल्ट मुझे मिलता है तो उसकी इंडेक्स या तो ज़ीरो होगी या वन होगी, टू होगी, थ्री होगी, फोर होगी, लेकिन कभी भी कोई नेगेटिव नंबर नहीं होगा। ठीक है, तो इस वजह से not found के लिए मैंने वो वाली रेंज सेलेक्ट कर ली नंबर्स की जो मुझे पता है कि सक्सेस केस में नहीं आएगी। अदर देन सक्सेस क्या है, फेलियर है मेरे पास। ठीक है, एक और एग्जांपल देख लेते हैं। से अब मैं जो एलिमेंट इसमें सर्च करना चाहता हूँ वो एलिमेंट है एट। ठीक है, मुझे तो अभी देखते ही पता लग गया कि इसका रिजल्ट आएगा not found. ठीक है, इंडेक्स इनिशियली मैंने वो जो लोकेशन को माइनस वन किया था ना, माइनस वन लिखी हुई है, मैंने कंपेयर किया फाइव से, not found. इसी तरह कंपेयर किया सेवन से, अभी तक सॉरी not match, ये भी not match, eight equals to seven नहीं है तो इक्वल नहीं है, तो मैं मज़ीद आगे बढ़ जाऊँगा। Eight equals to two check किया, ये भी इक्वल नहीं है तो मैं मज़ीद आगे बढ़ जाऊँगा। Eight equals to nine check किया तो ये भी इक्वल नहीं है तो मैं मज़ीद आगे बढ़ जाऊँगा। और फाइनली एट इक्वल्स टू मैंने थ्री किया, तो अब क्या करूँ, एरे के तो सारे एलिमेंट ख़त्म हो गए। तो अगर एरे के सारे एलिमेंट ख़त्म हो गए तो इस केस में लोकेशन ऑलरेडी मेरी क्या है, इनिशियली मैंने क्या सेट कर दिया था उसे, माइनस वन, तो ये चीज़ रिटर्न हो जाएगी क्योंकि ये तो अपडेट ही नहीं हुई। अपडेट हो जाती अगर मुझे कोई डेटा मिल जाता, चूँकि डेटा नहीं मिला तो ये माइनस वन ही रहेगा और ये एल्गोरिथम जो है क्या रिटर्न कर देगा, माइनस वन ही रिटर्न कर देगा। और माइनस वन का मतलब है कि आपका not found conclusion drive होगा। ठीक है, आपका कंक्लूजन not found ही यहाँ से ड्राइव होगा। ठीक है, तो माइनस वन अगर आपकी इंडेक्स रहती है तो इसका मतलब है डेटा not found, और अगर कोई भी पॉजिटिव नंबर आ जाता है तो इसका मतलब है element found at that positive index, जो भी आप रिटर्न करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखें यही बात बताई जा रही थी कि अगर लोकेशन की value greater than और इक्वल्स टू ज़ीरो है तो उस केस में आप लोकेशन रिटर्न कर दें, और जिस जो भी फंक्शन इसको यूज़ करेगा वो चेक करेगा कि लोकेशन अगर पॉजिटिव नंबर है तो वो प्रिंट एफ करवा देगा कि भाई सर्च रिजल्ट सक्सेसफुल और एलिमेंट इस लोकेशन पे हमें मिल गया है। और जब मैं माइनस वन रिटर्न करा रहा हूँ तो उस केस में क्या होगा, वो बता देगा कि माइनस वन आ रहा है रिजल्ट या लेस देन ज़ीरो रिजल्ट आ रहा है, आप कंडीशन चेक कर लें तो आप कह देंगे कि एलिमेंट not found. ठीक है, तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन वगैरह है हमारे पास लैब में, जब हम करके देखेंगे तो आपको और ज़्यादा बात समझ में आएगी। तो वहाँ पे बस मुझे ये बात याद दिलाइएगा कि इसकी हम दोनों इम्प्लीमेंटेशन ट्राई करें, जो भी मैंने आपको बताई थी एक्सपेंडेड वर्जन और विदाउट एक्सपेंडेड। ठीक है, तो इस एल्गोरिथम की अंडरस्टैंडिंग में किसी को कोई कन्फ्यूजन या कोई क्यूरी हो तो वो पूछ सकता है, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं। जी क्लास क्लियर है ये कि लीनियर सर्च किस तरीके से काम करता है? It's fairly simple और ऑब्वियस टाइप की सर्च है, इसमें कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है।
चलें तो ठीक है, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, हमारा मेन टॉपिक जो है उसकी तरफ आते हैं। अच्छा, उससे पहले कॉम्प्लेक्सिटीज़, ठीक है, ये बात भी डिस्कस कर लेते हैं। चलें, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है, हमने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी पे पूरा चैप्टर कवर किया और एल्गोरिथम नाम था उसका, उसमें हमने देखा कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटीज़ क्या होती हैं। बेसिकली ये बताती हैं कि आपका कौन सा एल्गोरिथम बेहतर है, ठीक है। तो कह रहे हैं time complexity of linear search is found by number of comparison, ठीक है। नंबर ऑफ कंपैरिजन का मतलब कितनी मरतबा मैंने equals to equals to check किया जब मैं अपने रिकॉर्ड को सर्च कर रहा, तो डेफिनेटली लूप जितनी मरतबा रन हो रही है उतनी दफ़ा ही मैं चेक कर रहा हूँ। तो कह रहे हैं बेस्ट केस सिनेरियो क्या हो सकता है। बेस्ट केस सिनेरियो तो ये है कि आपने एलिमेंट जो सर्च कर रहे थे वो आपको पहली लोकेशन पे मिल गया, ठीक है। यानी जो मैं डेटा सर्च करना चाह रहा था, मैंने पहले एलिमेंट से पूछा, भाई एक स्टूडेंट से पूछा कि आपका रोल नंबर 10101 है, उसने कहा यस मेरा ही है, that's it, ख़त्म बात, मुझे आगे जाने की ज़रूरत पड़ी नहीं। ये तो बेस्ट हो गया। और बेस्ट का मतलब है ओ ऑफ वन, यानी एक ही दफ़ा में मुझे रिजल्ट मिल गया। बिग ओ नोटेशन क्या आ गई, ओ ऑफ वन आ गई। जबकि वर्स्ट केस क्या है, वर्स्ट केस क्या है कि वर्स्ट केस की एग्जांपल है जो भी हमने की, डेटा not found. मैंने पहले एलिमेंट से चेक किया not match, दूसरे से चेक किया not match, तीसरे से चेक किया not match, चौथे से चेक किया not match, पांचवें से किया और सो ऑन, मैंने आखिरी एलिमेंट तक चेक किया लेकिन मुझे रिजल्ट ना मिला। तो उस केस में मैंने अगर एन एलिमेंट थे तो एन एलिमेंट्स को टेस्ट किया, ठीक है, यानी दस होते तो दस को चेक करा, पाँच होते तो पाँच को टेस्ट किया, लेकिन डेटा नहीं मिला। यानी एन एलिमेंट को मैंने टेस्ट किया तो मैंने कितनी मरतबा कंपैरिजन किए, एन प्लस वन। वन क्यों लिख रहा हूँ, वन क्यों लिख रहा हूँ, वन इसलिए कि इवेंचुअली जाके मेरी लूप टर्मिनेट हो गई, वो जो प्लस वन हमारे पास एक्स्ट्रा आता है ये इसलिए लिखा हुआ। और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वर्स्ट केस की बिग ओ नोटेशन इसकी क्या आएगी, ओ ऑफ एन आई, ठीक है। और ओ ऑफ एन ही आनी थी, क्यों आनी थी अभी मैं पीछे दिखा देता हूँ एल्गोरिथम, आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा। और एवरेज केस की बात करें तो सिंपली मैं क्या है वर्स्ट केस को डिवाइड बाय टू कर देता हूँ। एवरेज का मतलब है कि रैंडम किसी भी लोकेशन पे मुझे मिल जाए, ना पहली पे मिला ना लास्ट में मिला, बल्कि कहीं बीच दरमियान मिला, ठीक है। अच्छा, ये वर्स्ट केस में एक और बात पॉसिबल भी है कि डेटा या तो मुझे मिले ही ना, या मिले तो जाके सबसे आखिरी लोकेशन पे मिले। तो दोनों सूरतों में वर्स्ट केस हो गया, क्योंकि मैंने पूरा एरे सर्च कर लिया, जब जाके पता लग रहा है कि यहाँ पे मौजूद, ठीक है। तो एवरेज के लिए क्या होता है, नॉर्मली आप वर्स्ट केस को डिवाइड बाय टू कर लेते।
तो बेस्ट केस तो ये है कि मुझे पहली बारी में ही डेटा मिल जाए तो ओ ऑफ वन बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऐसा बेस्ट मतलब ये वो वाली बात है कि मैं आइडियल सिचुएशन सोच रहा हूँ और आपको पता है कि रियल लाइफ में आइडियल जैसा कुछ नहीं होता। और वर्स्ट केस हमने इसकी इंपॉर्टेंस देखी थी कि क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बुरे से बुरा अगर मैं सोच लूँ तो यानी प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट वाली बात है, ठीक है। Hope for the best and prepare for the worst, इसी को कहा जाता है कि होप करते हैं हम ऐसा हमारे साथ हो जाए, लेकिन हम प्रिपेयर हो रहे हैं इस चीज़ के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास कितना टाइम है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसका रिजल्ट ओ ऑफ एन आएगा। और ओ ऑफ एन क्यों आ रहा है इसके लिए थोड़ा सा रिकॉल करा देता हूँ, पिछली स्लाइड पे चलते हैं। अगर आप इस एल्गोरिथम को देखें तो इसमें लगी हुई है लूप, और कितनी लूप लगी हुई है इसमें, सिर्फ और सिर्फ एक लूप लगी हुई है और स्टार्ट हो रही है वो ज़ीरो से जा रही है लेस देन एन। तो अंडरस्टूड सी बात थी कि जो एल्गोरिथम में एक ही लूप आती है तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमने लास्ट टाइम कंक्लूड किया था हमेशा क्या आती है, ओ ऑफ एन आती है, प्रोवाइडेड that कि उसमें सिंपल प्लस प्लस या माइनस माइनस हो रहा हो। तो इसीलिए इस एल्गोरिथम की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारे पास क्या आ रही है, ओ ऑफ एन, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ सिंगल लूप यूज हो रही है, ठीक है, इसमें सिर्फ सिंगल लूप यूज हो रही है, तो इसी वजह से इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ रही है, ओ ऑफ एन आ रही है। और यही हमने लास्ट टाइम कंक्लूड किया था कि जब भी एक लूप होती है तो उस एल्गोरिथम की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारे पास ओ ऑफ एन आती है, ठीक है। तो लीनियर सर्च से हमारे पास इतना ही था। अब चलते हैं हम अपने मेन टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है हमारे पास Binary Search, जो कि interval type of searching algorithm. Binary search algorithm के अगर आप एल्गोरिथम के कहना चाहिए कि सिंटेक्स पे ध्यान दें या उसकी डेक्लेरेशन पे ध्यान दें तो Binary Search भी रिजल्ट रिटर्न तो लोकेशन ही करेगा, ठीक है। इसका भी रूल वही है कि लोकेशन में अगर कोई पॉजिटिव नंबर आता है तो मैं कहूँगा डेटा फाउंड, और अगर नेगेटिव नंबर आता है यानी माइनस वन आ जाता है तो मैं कहूँगा डेटा नॉट फाउंड, ठीक है। इनपुट्स पैरामीटर्स के क्या क्या हैं, data L B lower bound के लिए यूज़ हो रहा है, यू बी अपर बाउंड के लिए यूज़ हो रहा है। यानी लोअर बाउंड का मतलब है कि मैं स्टार्टिंग इंडेक्स बता दूं और अपर बाउंड का मतलब है मैं आखिरी इंडेक्स बता दूं। तो लोअर बाउंड और अपर बाउंड से एक्चुअली मुझे लेंथ ही मिल जाती है। लेंथ बता दूंगा तब भी मुझे लोअर बाउंड अपर बाउंड मिल जाएंगे, अपर बाउंड लोअर बाउंड बता दूंगा तब भी मुझे लेंथ मिल जाएगी, ठीक है। तो या तो मैं सिंपली लेंथ पास कर दूं एल्गोरिथम को, या लोअर बाउंड और अपर बाउंड बता दूं तब भी मुझे लेंथ मिल जाती है। तो डेटा और लेंथ वही बात आ गई। और तीसरी चीज़ वही है इसका इनपुट कि मुझे कौन सा एलिमेंट सर्च करना है, ठीक है। जो एलिमेंट मुझे इसमें सर्च करना है वो एलिमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैंने हाईलाइट की हुई है कि डेटा क्या होना चाहिए? सॉर्टेड एरे ऑफ एलिमेंट होनी चाहिए। यानी इस एल्गोरिथम की एक रिस्ट्रिक्शन है कि इसको आप सिर्फ तभी यूज़ कर सकते हैं जब आपका डेटा ऑलरेडी सॉर्टेड हो, ठीक है। सॉर्टेड इन असेंडिंग हो तभी ये आपका काम करेगा, डिसेंडिंग पे भी कर सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम असेंडिंग को ही रखते हैं कि असेंडिंग हो तो ही ये काम करता है, ठीक है। ये एल्गोरिथम कैसे काम कर रहा है, एल्गोरिथम की डिटेल में बाद में जाएंगे, मैं सिर्फ ऊपर ऊपर से आपको एल्गोरिथम की कुछ बातें बता देता हूँ। इस एल्गोरिथम में कुछ नहीं करता, मैं तीन चीज़ें हमेशा चेक कर रहा हूँ। एक बिगिनिंग का वेरिएबल मेंटेन कर रहा हूँ, एक एंडिंग का वेरिएबल मेंटेन कर रहा हूँ और एक मिड का वेरिएबल मेंटेन कर रहा हूँ, ठीक है। बिगिनिंग में बिगिनिंग इंडेक्स आती है, एंडिंग में एंडिंग इंडेक्स आती है और मिड में मिडल वाली इंडेक्स आती है, ठीक है। बिगिन, एंड और मिड तीनों में क्या चीज़ें आ रही हैं, इंडेक्सेस आ रही हैं, ठीक है। इस बात को मैं बार बार जोर दे रहा हूँ कि इसमें इंडेक्स आएगी क्योंकि आप इसमें कंफ्यूज होकर डेटा कंसिडर नहीं कर लीजिएगा, ठीक है। बिगिन में, एंड में और मिड में तीनों में इंडेक्सेस आती हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखिए। अब जाहिर सी बात है बिगिन में जो भी है, एंड में अपर बाउंड डाल दी, बिगिन में लोअर बाउंड डाल दी। लोअर बाउंड का मतलब है पहली इंडेक्स, अपर बाउंड का मतलब है लास्ट इंडेक्स, अंडरस्टूड सी बात है। और मिड कैलकुलेट करने का वही फॉर्मूला है, बिगिन और एंड को प्लस किया, डिवाइड बाय टू कर दिया तो मिडल वैल्यू आ जाएगी। लेकिन इंडेक्स आएगी तो इंडेक्स हमेशा होल नंबर या इंटीजर होती है, तो यहाँ पे एल्गोरिथम में क्लियरली बताया हुआ है कि वो एक इंटीजर होगा, ठीक है। फिर उसके बाद इस एल्गोरिथम के अंदर एक लूप है और लूप में सिर्फ एम्फेसाइज इस बात पे करना चाहूँगा कि दो कंडीशन इसमें लगी हुई हैं और दोनों में हो रहा है एंड, यानी इन दोनों का ट्रू होना ज़रूरी है तभी लूप चलेगी। पहली कंडीशन तो क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं बिगिन को हमेशा लेस देन एंड होना चाहिए, ठीक है। ये याद रखिएगा, आगे हम इसको रिविजिट करेंगे कि बिगिन लेस देन एंड का क्या कॉन्सेप्ट है। यानी अगर बिगिन की वैल्यू इक्वल्स टू या ग्रेटर देन एंड हो गई तो मेरी लूप टर्मिनेट हो जाएगी, इन सिंपल वर्ड। तो बिगिन को at any point in time less than end होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा दूसरी कंडीशन क्या कह रहे हैं, data mid not equals to item, यानी मिड वाले एलिमेंट पे वो अगर डेटा मिल गया जिसे आप डिजायर्ड एलिमेंट ढूंढ रहे हैं तो आपकी ये लूप तब भी क्विट हो जाएगी। एंड it make sense कि अगर मुझे डेटा मिल गया है मिडल वैल्यू पे तो मैं आगे क्यों बढ़ रहा हूँ, that's it, मेरा रिजल्ट जनरेट हो गया है और मुझे वहाँ पे क्विट कर देना चाहिए। यानी दो कंडीशन है इस लूप को चलते रहने देने की, एक ये कि बिगिन की वैल्यू हमेशा लेस देन एंड हो और दूसरी ये कि मुझे डेटा नहीं मिला है मिडल लोकेशन पे, ठीक है। डेटा इसमें हमेशा मुझे मिडल लोकेशन पे मिलता है तो डेटा मुझे मिडल लोकेशन पे नहीं मिला है। और लूप के अंदर एक मैं सिंपल से स्टेप कर, चेक ये करता हूँ कि मेरा जो डेटा है वो मिडल से छोटा है या बड़ा है, बस ये चेक करता हूँ मिडल वाले डेटा से बड़ा है या छोटा है। अगर तो वो मिडल वाले डेटा से छोटा है तो मैं एंड की वैल्यू को अपडेट कर देता हूँ मिड माइनस वन, और अगर जाहिर सी बात है ग्रेटर देन और इक्वल है तो मैं बिगिन की वैल्यू को अपडेट कर देता हूँ मिड प्लस वन। अभी मैं इसको आपको करके दिखाऊंगा तो ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग, लेकिन बस मैं ये करता हूँ एंड की वैल्यू अपडेट कर देता हूँ या बिगिन की, डिपेंड करता है कि डेटा छोटा है या बड़ा है मिडल वाले डेटा से। और जाहिर सी बात है एंड या बिगिन दोनों में से कोई भी वैल्यू अगर अपडेट होगी तो मुझे मिड की वैल्यू रिकैलकुलेट करनी पड़ेगी, तो इस जगह पे मैं मिड की वैल्यू रिकैलकुलेट कर देता हूँ और मेरी लूप दोबारा से यही कंडीशन चेक करती है, बिगिन लेस देन मिड है कि नहीं, डेटा मिल गया है कि नहीं, अगर ऐसा है तो ठीक है, लूप चलती रही। और इवेंचुअली स्टेप फाइव में क्या होगा, मैं चेक करूँगा कि अगर मिडल वाली पोजीशन पर डेटा मिल गया है तो वेल एंड गुड, मैं लोकेशन को मिड सेट कर दूंगा और लोकेशन ही मुझे रिटर्न कराना है एंड में। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो लोकेशन को मैं माइनस वन सेट कर दूंगा, यानी not found का केस, और रिटर्न मुझे लोकेशन को ही कराना है। ठीक, ये हो गई बात। तो अब इस एल्गोरिथम को हम एक एग्जांपल के थ्रू देखते हैं, लेकिन बस अब ध्यान ये रखना है कि टर्मिनेटिंग कंडीशन क्या है कि बिगिन की वैल्यू लेस देन एंड होना ज़रूरी है, तभी एल्गोरिथम चलेगा, वरना स्टॉप हो जाएगा। और दूसरी क्या है कि डेटा अगर मुझे मिडल वैल्यू पे मिल जाता है तो भी एल्गोरिथम मेरा स्टॉप हो जाएगा। सही, तो इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू देख लेते हैं, थोड़ी अटेंटिव रहिएगा, रिलेटिवली पिछले वाले से इसका डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा है। ठीक है, इसमें मैंने डेटा सेट थोड़ा बड़ा लिया है क्योंकि इसमें मुझे कुछ बात समझानी है, जिस वजह से मुझे थोड़ा सा ज़्यादा डेटा चाहिए। तो इसमें टोटल एट एलिमेंट ले लिए हैं। ठीक है, आपने एल्गोरिथम पे अगर ध्यान दिया हो तो एल्गोरिथम में सबसे पहले मैं क्या चीज़ें सेट कर रहा था, बिगिन और एंड सेट कर रहा था, और उसके पहले ही मुझे ये भी पता होना चाहिए कि मैं कौन सा डेटा सर्च कर रहा हूँ। तो सबसे पहले चीज़ से मैं सपोज कर लेता हूँ, मैं जो डेटा सर्च करना चाह रहा हूँ वो है ट्वेंटी थ्री। ठीक है, मैं इसके अंदर ट्वेंटी थ्री को सर्च करना चाह रहा हूँ कि किस लोकेशन पर वो मौजूद है, उसकी मुझे लोकेशन चाहिए। बाजार हमने देखते ही बता दिया कि इसमें सिक्स लोकेशन पर ट्वेंटी थ्री मौजूद है। लेकिन ये एल्गोरिथम कैसे काम करेगा? एल्गोरिथम क्या काम करेगा, सबसे पहले बिगिन और एंड की वैल्यू फाइंड आउट करेगा, और बिगिन और एंड की वैल्यू क्या है, पहली इंडेक्स और लास्ट इंडेक्स सिंपली। तो बिगिन की वैल्यू क्या है, जीरो है, और एंड की वैल्यू क्या है, सेवन है। ठीक है, फिर से कह रहा हूँ, बिगिन, एंड और मिड क्या रखते हैं अपने पास, इंडेक्स रखते हैं। ठीक है, डेटा नहीं रख रहे, इंडेक्स रख रहे हैं। तो बिगिन की वैल्यू इस वक्त जीरो है, एंड की वैल्यू इस वक्त सेवन है, तो मिड की वैल्यू मैं कैलकुलेट करूंगा तो क्या आएगी, कोई बताएगा मुझे इसमें मिड की वैल्यू क्या आएगी?
जी क्लास एनीवन? जी वैसे तो 3.5 आएगी, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि अगर मैं इसको इंटीजर कर दूं या राउंड ऑफ कर दूं तो फिर क्या रह जाएगी? इसे आपने फ्लोर करना है, सील नहीं करना, ठीक है। इसे आपने फ्लोर करना है, सील नहीं करना। तो इसका आंसर आएगा थ्री, ठीक है। ट्रंकेट हो जाएगा, सिंपल वर्ड्स में कहा जाए तो ट्रंकेट हो जाएगा, 3.5 नहीं, क्या रह जाएगा, थ्री रह जाएगा। तो जब मैं ज़ीरो और सेवन को डिवाइड करूँगा, और जाहिर सी बात है इंटीजर इंटीजर के दरमियान जब डिवीजन होती है तो result will be an integer. तो वो इंटीजर क्या होता है, हमने बहुत बेसिक प्रोग्रामिंग में देखा था, दो इंटीजर्स डिवाइड होते हैं तो result will be an integer और फ्लोटिंग पॉइंट जो है ड्रॉप हो जाता है। तो इसका आंसर आएगा थ्री। तो मिडल वैल्यू मेरे पास कौन सी है, नाइन है, और उसकी इंडेक्स है थ्री, मिड की इंडेक्स आ रही है थ्री, तो मिडल डेटा कौन सा है मेरा, नाइन है, ठीक है। बात समझ में आई कि थ्री क्यों लिया है, क्योंकि दो इंटीजर्स को जब मैं डिवाइड करता हूँ तो सेवन को जब मैं डिवाइड करूँगा टू से तो मेरा रिजल्ट थ्री ही आएगा, ठीक है। Fundamental programming concept, division between two integer या operation perform between two integer will result in integer, ठीक है। तो अब मुझे पता लग गया है कि मिडल एलिमेंट कौन सा है, मिडल इंडेक्स तो थ्री हो गई और मिडल एलिमेंट कौन सा है वो मेरे पास बनेगा। बेटा मैंने कहा ना राउंड ऑफ नहीं करें आप, इसको प्रोग्रामिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, मैथमेटिक्स ना देखें। आप प्रोग्रामिंग में सी का एक प्रोग्राम लिखें, आप उसमें करें सेवन डिवाइड बाय टू और देखें कि उसका रिजल्ट फोर आता है या उसका रिजल्ट थ्री आता है, ठीक है। आप इसको प्रोग्रामिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें क्योंकि ये एल्गोरिथम इवेंचुअली हमें प्रोग्राम करना है, ठीक है, याद करें। और उसके लिए फिर मैं वही कहूँगा, अगर भूल गए हो तो बिल्कुल आईसीपी के जो हमारे पास चैप्टर था ऑपरेटर्स वाला, ठीक है, उसको रिविजिट करो, तो उसमें पूरा चार्ट बना हुआ है कि इंटीजर इंटीजर डिवाइड होते हैं तो क्या आता है और फ्लोट इंटीजर डिवाइड होते हैं तो क्या आता है, ठीक है। तो उसको रिविजिट करो अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप से सी लैंग्वेज में डिवाइड करते हैं सेवन डिवाइड बाय टू और प्रिंटफ करते हैं परसेंट डी से या उसको स्टोर करते हैं कि इंटीजर में, तो आप देखेंगे कि उसका रिजल्ट थ्री ही आएगा, ठीक है। हम इसे लैब में करके देख भी लेंगे, वेरीफाई भी हो जाएगा। तो अब मुझे पता लग गया है कि मिडल इंडेक्स जो है वो थ्री आ रही है। अब इसमें देखो थ्री भी आ सकती थी, फोर भी आ सकती थी, लेकिन हमने करके देखा तो थ्री आ रहा है, क्योंकि जब एलिमेंट मेरे पास इवन है तो इनका कोई भी मिडल नहीं होता। अगर इवन मेरे पास नंबर ऑड होते, नंबर ऑड होते का मतलब यह है कि एलिमेंट मेरे पास टोटल सेवन होते तो उसमें थ्री बिल्कुल मुझे मिड में दिखाई दे रहा होता, लेकिन जब इवन है तो थ्री भी मिड है मेरा, फोर भी मिड ही आ रहा है। लेकिन जब मैंने सॉल्व किया प्रोग्राम के प्रोग्रामिंग के व्यू पॉइंट से तो मेरे पास थ्री मिड जो है फाइनली जो है डिक्लेयर हुआ।
तो थ्री आ गया। अब क्या करूँ? अब बड़ा सिंपल सा स्टेप है, मुझे ये नाइन मुझे पता लग गया ना, अब मुझे इस वाली लोकेशन से इस डेटा को कंपेयर करना है अपने डेटा से। और कंपेयर क्या कर रहा था, मुझे सिर्फ ये चेक करना है कि वो डेटा बड़ा है उससे या छोटा है, ठीक है, मुझे सिर्फ ये चेक करना है कि वो ग्रेटर है या लेस। तो मैंने इस नाइन को कंपेयर करना है, ठीक है। नाइन क्यों पिक किया, मिड वाला डेटा। अब मुझे कंक्लूड ये करना है कि ट्वेंटी थ्री जो मैं ढूंढ रहा हूँ उसका और नाइन का रिलेशनशिप क्या है, ग्रेटर देन वाला, लेस देन वाला है या ग्रेटर देन इक्वल्स टू वाला है। तो चेक किया गया तो पता लगा भाई ग्रेटर देन इक्वल्स टू है। चेक करने में पता क्या चलता है कि 23 या जो डेटा मैं ढूंढ रहा हूँ वो ग्रेटर देन नाइन है, ठीक है। कीप इन माइंड, और आप लोग ध्यान भी दें तो मेरा सारा का सारा डेटा सॉर्टेड है इन असेंडिंग ऑर्डर। सॉर्टेड है इन असेंडिंग ऑर्डर से मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूँ कि अगर मैं यहाँ ध्यान दूँ तो नाइन से पहले जो भी डेटा है वो सब नाइन से छोटा है, आप देख सकते हैं, और नाइन के आगे जो भी डेटा है वो नाइन से बड़ा है, ठीक है। और जिस डेटा को मैं ढूंढ रहा हूँ ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री तो नाइन से बड़ा है, तो डज it make sense कि मैं उसको इस वाले पोर्शन में ढूंढने की कोशिश करूं, यानी मैं ट्वेंटी थ्री को इस तरफ ढूंढूं, क्या इस बात का कोई जवाब तो बनता है? Does it make any sense कि मेरा नंबर जब मुझे पता है नाइन से बड़ा है, ठीक है, और डेटा मेरा सॉर्टेड है, तो कभी भी नाइन की लेफ्ट साइड पे ट्वेंटी थ्री आ ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसका मतलब है लेफ्ट हैंड साइड पे मुझे सर्च करना ही नहीं चाहिए और लेफ्ट हैंड वाला पोर्शन मेरे लिए इस वक्त इररेलेवेंट हो गया है, नॉन सिग्निफिकेंट हो गया, उसे मुझे कंसिडर नहीं करना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, इस बात से ये कंक्लूजन ड्राइव करता हूँ। जैसे ही मुझे ये पता लगता है कि twenty three is greater than equals to nine, तो मैं अपने एरे में कुछ चेंजेस करता हूँ। और चेंजेस क्या करनी है कि मुझे अपनी बिगिन की वैल्यू अपडेट करनी पड़ेगी, क्योंकि लेफ्ट साइड वाला पोर्शन बेकार हुआ है ना, तो राइट तो ठीक है, तो एंड तो मेरा वहीं रहेगा, लेकिन बिगिन मेरा अपडेट हो जाता है। और बिगिन हमेशा क्या हो रहा था, अगर आप पीछे एल्गोरिथम को ध्यान दें तो, अगर आप एल्गोरिथम को ध्यान दें तो बिगिन में क्या कर रहा था मैं, बिगिन में हमेशा प्लस वन होता है, मिड प्लस वन, और जब भी एंड को अपडेट करता हूँ तो एंड में मिड माइनस वन होता है। तो दो फार्मूलाज हैं, एंड के लिए मिड माइनस वन है और बिगिन के लिए मिड प्लस वन है, ठीक है। ये फार्मूलाज को ध्यान में रखें, अभी हम बार बार यूज़ करेंगे। तो बिगिन को मुझे करना है मिड प्लस वन, अगर मुझे पता लग जाए कि जो मैंने यहाँ कंक्लूड किया तो मुझे पता लग गया कि मेरा लेफ्ट हैंड साइड का जो एरे है का पोर्शन है ये यूजलेस है। कौन सा पोर्शन की बात कर रहा हूँ, ये वाला पोर्शन।
अब ये पोर्शन जब मेरा यूजलेस है तो मैं बिगिन की वैल्यू जब चेंज कर दूंगा तो बिगिन मेरा कहाँ चला जाएगा, मिड प्लस वन यानी अलेवन पे। बिगिन कहाँ चला जाएगा मेरा, मिड प्लस वन अलेवन पे चला जाएगा। और टू थ्री सेवन नाइन ये डेटा मेरा एक तरीके से इरेलीवेंट हो जाएगा और मैं इसके अंदर सर्च नहीं करूँगा क्योंकि मुझे पता लग चुका है कि ट्वेंटी थ्री नाइन से बड़ा है, तो मुझे नाइन सेवन थ्री टू से कंपेयर कराने की ज़रूरत नहीं है, तो ना ही मैं कराऊंगा। तो देख लेते हैं फिर क्या होगा। तो अगला स्टेप क्या होगा कि मैं बिगिन को अपडेट कर दूंगा और कुछ एरे के पोर्शन को ग्रे आउट कर दूंगा, ये बताने के लिए कि अब ये मैं इस पे काम नहीं कर रहा। ठीक है, बिगिन की वैल्यू अपडेट हो गई और बिगिन की वैल्यू चेंज होकर क्या हो गई है, फोर हो गई है। ठीक है, बिगिन ने क्या किया, अपनी वैल्यू को कर लिया फोर, क्योंकि begin is mid plus one. Mid आपने देखा प्रीवियसली क्या था, देख सकते हैं दोबारा, मिड मेरे पास था थ्री, तो three plus one is four. Begin की वैल्यू अपडेट हो गई फोर, एंड मेरा वही है। ठीक है, एंड मैंने चेंज नहीं किया, एंडिंग पॉइंट मेरा वही है, लेकिन बिगिन मेरा अपडेट हो। लेकिन अगर आप देखें तो अब मैं एक नई आइटरेशन शुरू करने जा रहा हूँ, बल्कि नई आइटरेशन से पहले क्या करना था, मुझे मिड की वैल्यू भी तो अपडेट करनी पड़ेगी, क्योंकि बिगिन या एंड में से कोई भी अपडेट हो तो मेरी मिड की वैल्यू अपडेट हो। तो इस सूरत में मुझे बताएं कि मिड की वैल्यू क्या आएगी। जी क्लास, मिड की वैल्यू क्या आएगी? ठीक है, फाइव इसलिए आएगी, सेवन और फोर अलेवन, और अलेवन को जब मैं डिवाइड करूंगा टू से तो मैथ में तो मैथ्स में तो बनता है फाइव पॉइंट फाइव, लेकिन इंटीजर इंटीजर से जब करूंगा तो सिर्फ रह जाएगा फाइव। बिल्कुल सही। तो यहाँ पे मेरी मिड की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव आ जाएगी। और यहाँ पे मेरी एक आइटरेशन एंड हो गई। जब मैं अगली आइटरेशन पे जाऊंगा तो अब आप देखें मेरे पास एरे में कितने एलिमेंट बाकी रह गए जिसे मैं कंसिडर करूंगा। हैं तो अभी भी आठ, लेकिन मैं कंसिडर किसे करने वाला हूँ, कितने एलिमेंट्स को करूंगा। मैं इसमें एलिमेंट्स को जिनको कंसिडर करूंगा वो तकरीबन हाफ हो चुके हैं, यानी पहले एट थे अब सिर्फ चार हैं। यानी मुझे पता है कि पहले आइटरेशन में मैं ढूंढ रहा था जब डेटा, तो मुझे लग रहा था इन आठ में से एक है, और अब जब मैं सर्च कर रहा हूँ तो मैं कहूँगा कि इन चार में से एक मेरा डेटा हो सकता है। ठीक है, फिर से मैं वही प्रोसीजर लगाऊंगा। मिड चूंकि मेरा फाइव है तो मिड पे एलिमेंट कौन सा मौजूद है, फिफ्टीन। मिड पे एलिमेंट मौजूद है फिफ्टीन, तो मैं फिफ्टीन से कंपेयर कराता हूँ ट्वेंटी थ्री को और देखता हूँ रिलेशनशिप क्या है। तो मैंने यहाँ पे यही किया, फिफ्टीन से कंपेयर कराना है तो फिफ्टीन से कंपेयर कराया तो मुझे पता ये चला रिलेशनशिप फिर से वही आया कि 23 स्टिल ग्रेटर देन 15 है या मिडल एलिमेंट से बड़ा है। तो अगर मिडल एलिमेंट से बड़ा है तो क्या करूँ? मिडल एलिमेंट से जब भी बड़ा होता है तो मैं बिगिन को अपडेट कर देता हूँ। तो बिगिन को अपडेट करूँगा, बिगिन फिर से क्या होगा? मिड प्लस वन, मिड इस वक्त फाइव है तो बिगिन की वैल्यू क्या हो जाएगी? फाइव प्लस वन इज़ सिक्स हो जाएगी। बिगिन की value five plus one is six हो जाएगी। ठीक है, बिगिन की वैल्यू क्या हो गई? मिड प्लस वन हो गई। और जाहिर सी बात है बिगिन अपडेट हुआ है तो बिगिन और एंड की वजह से मैं रिकैलकुलेट करूँगा मिड की वैल्यू, तो क्या आएगी मिड की वैल्यू? जी क्लास, इस वक्त मिड की वैल्यू क्या आएगी? बिल्कुल सही, इस वक्त मिड की वैल्यू भी आएगी मेरे पास सिक्स। ठीक है, बिगिन की वैल्यू और मिड की वैल्यू सेम इंडेक्स को पॉइंट कर रही। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मेरा एरे श्रिंक होते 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 बहुत छोटा हो चुका है। अब फिर से मैं लूप की तीसरी आइटरेशन पे जाऊंगा। ठीक है, अब मेरे पास जो फोकस करने के लिए डेटा रह गया वो सिर्फ कितना रह गया? दो रह गया। यानी अब मैं सोच रहा हूँ कि ट्वेंटी थ्री जिसे मैं ढूंढ रहा हूँ, पहली आइटरेशन में तो मैं सोच रहा था कि वो इन आठ एलिमेंट में से एक है, दूसरे आइटरेशन में मैं सोच रहा था इन चार एलिमेंट में से एक है, तीसरे आइटरेशन में सोच रहा हूँ कि इन दो रिमेनिंग एलिमेंट में से एक मेरा रिजल्ट हो सकता है, हो सकता है ना भी हो, लेकिन इन दो में ही है, ये बात कंक्लूसिव है। लेकिन जब मैं लूप के आइटरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दो कंडीशन बताई थी। पहली कंडीशन क्या थी कि लूप तब तक चलेगी जब तक कि बिगिन लेस देन एंड हो। ठीक है, बिगिन की वैल्यू सिक्स है, एंड की वैल्यू सेवन है, ये कंडीशन तो ट्रू है। ठीक है, ओके, लूप चल सकती है। अगली कंडीशन टेस्ट करूं, अगली कंडीशन कह रही थी कि डेटा जो भी है आपका उसकी मिड वाली लोकेशन पर नॉट इक्वल्स टू होना चाहिए आपका आइटम, यानी मिडल वाली लोकेशन पे आपका रिजल्ट नहीं होना चाहिए जिसे आप ढूंढ रहे हैं, ये कह रहे हैं। और अगर आप इधर ध्यान दें तो मिडल वाली लोकेशन है मेरे पास सिक्स, और सिक्स को अगर मैं यहाँ रख दूं यानी डेटा सिक्स, मैं यहाँ पर सिंपल लिख देता हूँ, अगर मुझे इस वाली कंडीशन को अगर एवेल्युएट करना है तो मैं यहाँ पे एवेल्युएट कर देता हूँ। मैंने लिखा data data six not equals to not equals to twenty three. ये मुझे करना है चेक कि data six not equals to twenty three होना चाहिए। और जब मैं डेटा सिक्स को चेक करता हूँ तो एक्चुअली वो है ट्वेंटी थ्री ही, तो twenty three not equals to twenty three, क्या कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है? क्या ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है?
तो ये कंडीशन मेरे पास फॉल्स है। और अगर फॉल्स है तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर इसको देखा जाए ओवरऑल कंडीशन को तो फॉल्स फॉल्स और बीच में आ रहे हैं एंड ऑपरेट सॉरी ये वाली तो ट्रू थी हमारे पास ट्रू बीच में आ रहा है एंड ऑपरेटर और then false. तो ओवरऑल रिजल्ट इसका क्या आएगा, इस ओवरऑल कंडीशन का रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू आएगा या फॉल्स आएगा? जी क्लास, ट्रू एंड फॉल्स, एक ट्रू है एक फॉल्स है, दोनों के दरमियान एंड ऑपरेशन हो रहा है तो रिजल्ट इसका आएगा फॉल्स। ठीक है, बिल्कुल सही, इसका रिजल्ट आ जाएगा मेरे पास फॉल्स। तो इसका मतलब है कि मेरी लूप टर्मिनेट हो जाएगी और मैं अब दोबारा से आगे नहीं बढ़ूंगा। यहीं पे मेरा कुछ ना कुछ रिजल्ट ड्राइव हो चुका है, या तो मिल गया है डेटा या तो डेटा नहीं मिला है, लेकिन बाजार दिखाई ये दे रहा है क्योंकि not equals वाली कंडीशन फॉल्स है तो मुझे डेटा मिल गया होगा। तो इस सूरत में क्या होगा, मेरी लूप टर्मिनेट हो जाएगी और लूप टर्मिनेट होने के बाद सिर्फ मैं एक ही लाइन टेस्ट करता हूँ और लाइन क्या होती है, मैं चेक करता हूँ कि इफ़ वही वाली बात के डेटा जो भी है मेरे पास डेटा मिडल पे, मैं चेक करता हूँ कि वो मेरा equals to equals to item है या नहीं। अगर है तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि फाउंड, और अगर नहीं है एल्स मैं कह देता हूँ not found. ठीक है, दो ही पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो मैं कहता हूँ फाउंड, एल्स मैं कह देता हूँ not found. और फाउंड का मतलब ये है कि मुझे रिटर्न करना है, फाउंड का मतलब है मुझे रिटर्न करना है इस केस में मिड, मिड में जो भी वैल्यू है, और not found का मतलब है मुझे रिटर्न करना है, क्या चीज़ रिटर्न करना है, माइनस वन। सही है। तो इस केस में मुझे ये पता लगा कि डेटा फाउंड हो गया, ये कंडीशन मेरी ट्रू हो रही है। अगर आप लोग ध्यान दें तो ये कंडीशन मेरी ट्रू हो रही है, और ट्रू होने का मतलब ये है, ये देख लें डेटा मिड, मिड पे मैंने चेक किया 23 है, that's it, ये भी 23 है, यानी यहाँ का रिजल्ट भी 23 बन रहा है और यहाँ का रिजल्ट भी 23 ही बन रहा है। तो दोनों रिजल्ट 23 हैं, दोनों की कंडीशन ट्रू है, तो मैं कह सकता हूँ कि data found at location mid, तो मैं रिटर्न कर दूंगा इस सूरत में मिड। और ये मेरा सक्सेस का सिनेरियो आ गया है क्योंकि मुझे डेटा मिल गया है एट लोकेशन 23। तो यहाँ पे मैं क्या कंक्लूजन ड्राइव कर रहा हूँ, data found at location number, sorry location 6। ठीक है, data found at location 6, ये मैं ड्राइव कर रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, मैं दोबारा कर देता हूँ रिपीट। देखें, ये जो कंडीशन मैंने ऊपर बताई आपको, ये वाली दो, आ, ये जो ऊपर कंडीशन है मौजूद, ये तो ये बताती है कि लूप, अगर ये कंडीशन ट्रू होंगी दोनों तो लूप चलेगी। ठीक है, हमने इस वक्त ये चेक किया कि ये कंडीशन में पहला पोर्शन तो ट्रू आ रहा है, दूसरा पोर्शन फॉल आ रहा है, तो इस वजह से ओवरऑल कंडीशन हो गई फॉल्स। जब कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो आखिर में मेरा एक स्टेप लिखा होता है जिसमें मैं चेक करता हूँ कि मिडल वाली वैल्यू पे डेटा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। ये कंडीशन टेस्ट होती है। ये फाइनली ये डिसाइड करती है कि एलिमेंट फाउंड हुआ है या not found, और ये ऊपर वाली कंडीशन ये डिसाइड करती है लूप को रन करना है या नहीं करना है। तो ये तो पता लग गया लूप रन नहीं होगी, तो मैंने चेक किया भाई डेटा मिला है आया या नहीं मिला है। चूंकि ये कंडीशन ट्रू हो गई तो मैंने कहा कि हाँ डेटा मिल गया, और किस लोकेशन पे मिल गया है, मिड पे, क्योंकि इसमें डेटा हमेशा मिड पर ही मिलता है। और अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती तो मैं कहता डेटा नहीं मिला, उस केस में मैं माइनस वन रिटर्न। मैं आगे एक और एग्जांपल दिखाता हूँ not found की, तो उससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि ये क्या हो रहा है। ठीक है, फिलहाल मैं इसे कर देता हूँ क्लियर, और अभी भी बात समझ नहीं आई तो ये रिकॉर्डिंग हो रही है, आप इसे रिव्यू कर लीजिएगा दोबारा से। ठीक है, तो इस केस में कंक्लूजन क्या ड्राइव हुआ कि हमारे पास 23 से फाइनली मैंने चेक किया और इक्वल हो गया। ये वो वाली कंडीशन चेक हो रही है, लूप के बाहर है, ये लूप के अंदर नहीं है। तो, तो मेरा ये कंक्लूजन हुआ कि फाउंड एट लोकेशन 6, ठीक है, फाउंड एट लोकेशन 6 हो गया, डेटा मुझे मिल गया और लोकेशन नंबर 6। लेकिन देखने वाली बात यह है यहाँ पे मैंने कितनी आइट्रेशंस लगाई। पहली आइट्रेशन में 8 एलिमेंट थे, दूसरी आइट्रेशन में 4 एलिमेंट थे, तीसरी आइट्रेशन लगी ही नहीं। ठीक है, तो 8 एलिमेंट के बदले मेरी 2 या कह लें 3 आइट्रेशन लगी। अगर 37 एंड में होता तो थर्टी सेवन, बात नहीं समझा, 23 एंड में नहीं हो सकता था। रीज़न यही मैंने बताया कि Binary Search की रिक्वायरमेंट यही है कि आपका डेटा असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड हो। तो आप देखें डेटा इसमें सॉर्टेड है, अगर सॉर्टेड नहीं होगा तो उस पर Binary Search अप्लाई नहीं कर सकते, वो काम नहीं करेगा, सही रिजल्ट जनरेट नहीं करेगा। ठीक है, तो Binary Search की, की रिक्वायरमेंट यही है कि डेटा सॉर्टेड होना मस्ट है। ठीक है, और यूजुअली हमारा डेटा सॉर्टेड ही होता है, तो इसलिए ये सर्च अप्लाई करना बेहतर रहता है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं इसी डेटा सेट पे, लेकिन अब मैं जो डेटा सर्च करना चाह रहा हूँ वो है 5। ठीक है, आप देख के ही बता सकते हैं 5 नहीं है, लेकिन कंप्यूटर नहीं बता सकता। उसने वही प्रोसीजर फॉलो करना है, उसने बिगिन एंड एंड कंसिडर किया, उसकी बेस पे उसने मिड निकाला। अब मिड है 3, 3 वाली लोकेशन पे डेटा है 9, तो नाइन से जब कंपेयर होगा फाइव तो क्या प्रूव होगा? Five is less than nine. यहाँ पे फाइव लेस है, यहाँ पे फाइव लेस है। लेस का मतलब क्या है कि इट मेक्स नो सेंस, ठीक है, इट मेक्स नो सेंस कि मैं अपने डेटा को इस एरिया में ढूंढूं। जब मुझे पता है नाइन से छोटा है तो इस एरिया में तो मुझे ढूंढना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इस एरिया में सारे नंबर नाइन से बड़े हैं। और जब फाइव नाइन से छोटा है तो ऑब्वियस सी बात है वो अलेवन से भी छोटा होगा, फिफ्टीन से भी छोटा होगा, ट्वेंटी थ्री से भी छोटा होगा, थर्टी फोर से भी छोटा। तो चूंकि सॉर्टेड था तो मैंने ये कंक्लूजन ड्राइव कर लिया, नाइन से छोटा है तो आगे सारे नंबर से छोटा है और वो लेफ्ट राइट साइड पे मिलेगा ही नहीं, तो मैं उसको उस तरफ सर्च नहीं करूँगा। और इधर मैं क्या अपडेट करूँगा, बिगिन की वैल्यू वही रहेगी लेकिन यहाँ पे एंड की वैल्यू चेंज होगी। जब लेस देन होता है तो एंड की वैल्यू अपडेट होती है और एंड की वैल्यू हमेशा क्या होगी, मिड माइनस वन। तो मिड इस वक्त थ्री है तो एंड की वैल्यू क्या हो जाएगी अपडेट होने की वजह से टू हो जाएगी। और ये ग्रे आउट रीजन ये बता रहा है कि ये वाला अब मेरे लिए काम का नहीं है, इस पर मैं सर्च नहीं करूँगा। तो आपने ये देखा कि फर्स्ट आइट्रेशन में आठ एलिमेंट थे लेकिन दूसरी आइट्रेशन में तीन ही रह गए। डेटा का जो यानी कि जिस पे फोकस है वो रिड्यूस होके तकरीबन हाफ हो गया। दोबारा से चूंकि अब एंड अपडेट हुआ है तो मिड की वैल्यू भी रिकैलकुलेट होगी और रिकैलकुलेट करूंगा तो मिड की value two divide by two is one आ जाएगी। मिड की वैल्यू वन आ गई। नेक्स्ट आइट्रेशन पे आऊँगा। नेक्स्ट आइट्रेशन पे आने से पहले चेक कर लेते हैं वही कंडीशन, बिगिन की वैल्यू लेस देन एंड है और मिड पे डेटा नहीं है, तो इसका मतलब अगली आइट्रेशन भी होगी। अगली आइट्रेशन पे आया हूँ तो चेक किया मैंने मिड वाली वैल्यू क्या है थ्री, थ्री को चेक किया फाइव से, तो थ्री को जब मैंने चेक किया तो पता ये लगा कि भाई फाइव की वैल्यू ग्रेटर देन थ्री है, यानी ग्रेटर देन इक्वल है। अब ग्रेटर देन इक्वल है तो कौन सी वैल्यू अपडेट होगी, ग्रेटर देन इक्वल होगा तो मेरी बिगिन की वैल्यू अपडेट होती है और क्या होता है बिगिन में मिड प्लस वन, तो मिड की वैल्यू यहाँ पे है वन, तो बिगिन की वैल्यू चेंज होकर क्या हो जाएगी प्लस वन कर दूंगा तो टू हो जाएगी। तो एंड ऑलरेडी टू है, बिगिन की वैल्यू भी टू हो गई, एंड ऑलरेडी टू है, बिगिन की वैल्यू भी टू हो गई। अब बिगिन की वैल्यू अपडेट हुई है या एंड की अपडेट हो जाए, कोई भी एक भी अपडेट होगा तो मिड की वैल्यू भी रिकैलकुलेट होगी। मिड की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे क्लास, कोई बताना चाहेगा मिड की वैल्यू क्या आएगी? बिल्कुल सही, क्योंकि बिगिन और एंड दोनों टू है, मिड की वैल्यू भी इसमें टू ही आ रही है। ठीक है, मिड की वैल्यू अपडेट होने के बाद मैं क्या चेक करता हूँ, लूप की कंडीशन। अब लूप की कंडीशन जब मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ तो अब आप ध्यान दीजिएगा ज़रा, पहली कंडीशन क्या थी, बिगिन लेस देन एंड। यहाँ पे ये कंडीशन पहले ही क्या हो गई है, फॉल्स हो गई है।
क्योंकि begin is equals to end हो गया, लेस देन नहीं रहा। तो इसका मतलब यह है कि अगली आइट्रेशन मुझे करने की ज़रूरत नहीं है, अगली आइट्रेशन मुझे करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा पार्ट भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है डेटा मिड है या नहीं, क्योंकि एंड गेट में एक भी फॉल्स हो जाता है तो रिजल्ट will be false, मुझे दूसरा वाला चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे लूप टर्मिनेट हो गई, लेकिन किस वजह से टर्मिनेट हुई है यहाँ पर कि बिगिन लेस देन एंड नहीं रहा, बिगिन इस वक्त इक्वल्स टू एंड हो गया, तो मेरी यहाँ पे लूप टर्मिनेट हो गई। अब लूप टर्मिनेट हुई थी तो आपको पता है मैंने लूप के बाद एक कंडीशन और चेक कर रही थी, और वो क्या थी, मैं चेक कर रहा था कि भाई डेटा की मिड पर जो भी है वो equals to equals to item है या नहीं, वो equals to equals to item है या नहीं। यानी मैं ये चेक करना चाह रहा हूँ, डेटा मिड की बात की जाए तो मैं ये चेक करना चाह रहा हूँ कि seven equals to equals to item यानी वो फाइव है या नहीं। तो आपको पता ही चल गया ये कंडीशन तो हो गई है फॉल्स। ये कंडीशन क्या हो गई है, ये कंडीशन तो मेरी हो गई इवेंचुअली फॉल्स, और ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो उस सूरत में मैं क्या करूँगा, ट्रू होती तो मैं मिड को रिटर्न करता, फॉल्स होगी तो मैं क्या रिटर्न करूँगा जी क्लास, क्या रिटर्न होगा, ट्रू के केस में क्या रिटर्न होता है मिड, लेकिन फॉल्स के केस में रिटर्न होता है माइनस वन। तो इस सूरत में क्या हो रहा है मेरे पास, मैं माइनस वन को रिटर्न कर दूंगा। मैं चेक करूंगा पहले तो सेवन से, ठीक है, सेवन से चेक होगा, ये लूप टर्मिनेट हो गया, ठीक है, लूप टर्मिनेट हो गए तो मैंने नीचे से बिगिन मिड वगैरह सब हटा दिए, चेक हुआ मिडल वाली वैल्यू से पता चल रहा है कि five not equal to seven है, तो इवेंचुअली मैं क्या कंक्लूड कर रहा हूँ कि एलिमेंट not found, ठीक है। और आप देख भी सकते थे फाइव इसमें नहीं एग्जिस्ट करता था, लेकिन फिर भी मैंने आठ मरतबा आइटरेशंस नहीं रन की, लूप मेरी दो मरतबा ही रन हुई, मैक्सिमम तीन दफ़ा हो जाएगी लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। तो लूप मेरी आठ एलिमेंट के बावजूद यानी एन एलिमेंट्स के बावजूद एन टाइम्स नहीं चल रही, बल्कि उससे कम ही चल रही है, इसीलिए ये एल्गोरिथम बेहतर है as compare to linear search. तो जल्दी से मैं कंक्लूजन की तरफ आ जाता हूँ। तो इस एल्गोरिथम को आप देख लीजिएगा, आप कोरिलेट कर लीजिएगा, जब आप देखें इस वीडियो को तो इसको सामने रखिएगा और स्टेप्स को चेक करते जाइएगा। जब लेस देन होता है तो मैं एंड को मॉडिफाई कर देता हूँ, ग्रेटर देन होता है तो बिगिन को कर देता हूँ, बस और कोई काम नहीं है इस एल्गोरिथम। और चूंकि एंड या बिगिन में से कोई भी अपडेट होगा तो ये मिड को मुझे रिकैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। और ये वो वाली लाइन जो मैं चेक कर रहा था कि अगर आइटम के बराबर है तो लोकेशन में मिड आ जाए, और अगर नहीं है तो लोकेशन में माइनस वन आ जाए, और मैं रिटर्न करा दूंगा लोकेशन।
ठीक है, तो इस एल्गोरिथम को दोबारा से रिविजिट कीजिएगा, सामने वीडियो रखते हुए इसको रिविजिट करिएगा स्टेप बाय स्टेप, और इस वीक इंशाल्लाह हम इसे लैब में भी देखेंगे। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात की जाए तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आती है लॉग टू ऑफ एन। ठीक है, लॉग का एक केस मैंने पहले भी बताया था कि उसमें डेटा सेट रिड्यूस होता जाता है। ठीक है, जितने फैक्टर से रिड्यूस होगा वो वाली लॉग की बेस आएगी। आपने देखा कि पहली एग्जांपल में मेरे पास आठ थे पहली आइटरेशन में, दूसरे आइटरेशन में वो रिड्यूस होकर चार यानी हाफ हो गए, फिर उसके बाद अगले आइटरेशन में रिड्यूस होकर मजीद हाफ यानी कितने हो गए, तो तो चूंकि डेटा सेट मेरा हर आइटरेशन में रिड्यूस होकर हाफ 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 हो रहा था, तो ये पैटर्न मैंने बताया था कि लॉगरिथमिक इन नेचर होता है, और चूंकि हर मरतबा हाफ हो रहा है तो बेस में मैंने टू लगाया यानी reduce by factor of two. तो इसकी time complexity O of O of log n, log two of n आ रही है। ठीक है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो वन ही रहेगी, डेटा जितना इनिशियली आठ का था तो आठ ही का रहेगा, उस पर फोकस कम हो गया, मैं पूरे आठ पे काम नहीं कर रहा, मेरा काम चार पे हो गया, फिर काम दो पे हो गया, लेकिन डेटा मेरा पूरा का पूरा आठ ही रहेगा, मैं डेटा को डिलीट नहीं कर देता। ठीक है, तो डेटा मेरा डिलीट नहीं हो जाता, डेटा वहीं का वहीं रहता है। तो इसकी time complexity log two of n है, और अगर आप कंपेयर करें और याद करें तो which one is better, O O of n, O of n, और इसमें आप मुझे बताइए O of log two of n, चलें लॉग एन लिख देता हूँ, इसमें बताइए मुझे कौन सी कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा बेहतर है, यानी किसका टाइम कम होगा आपके ख्याल में। अगर आपको दो एल्गोरिथम को पिक करना है, यानी लीनियर सर्च और Binary Search में, और लीनियर सर्च की बिग ओ लिखी हुई है ओ ऑफ एन और Binary Search की बिग ओ लिखी हुई है O of log two of n, तो बताइए आप कौन से एल्गोरिथम को पिक करेंगे अपनी अब तक की इंफॉर्मेशन या नॉलेज की बेस पर। जी class, which algorithm will you prefer on the basis of your existing knowledge? अभी तक जो आपको बिग ओ वगैरह की नॉलेज है उसकी बेस पे क्या पिक करेंगे? जल्दी जल्दी, जितना जल्दी आंसर देंगे उतनी जल्दी क्लास कंक्लूड होगी। रॉन्ग, रॉन्ग, ठीक है, तो इसका सही आंसर मैं बता देता हूँ। इसका सही आंसर है O of log two of n. ये टाइम कम है और ओ ऑफ एन टाइम ज़्यादा है। ठीक है, इसके लिए आप लोगों को अब रिविजिट करना पड़ेगा जिन्होंने आंसर मुझे ओ ऑफ एन दिया है, लास्ट वाला टॉपिक, और उसके वीडियो लेक्चर भी दोबारा जाके देखिएगा कि क्यों लॉग टू ऑफ एन बेहतर है, आप लोगों ने उसे रिव्यू नहीं किया।
ठीक है, तो इस वीक एक्सपेक्टेड भी है, लास्ट टाइम मैंने बता दिया था क्विज तो उसी चैप्टर से होगा, तो अगर ये कॉन्सेप्ट है तो इसके साथ क्विज अच्छा नहीं होगा, तो उसको काइंडली रिव्यू करें। ठीक है, तो इसका में जो विनर है वो है हमारे पास Binary Search एल्गोरिथम। ठीक है, क्योंकि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कम टाइम लेती है या कम टाइम में ये परफॉर्म कर देता है as compare to linear search algorithm. ठीक है, लीनियर बजाय understanding wise, human understanding wise आसान है, लेकिन कंप्यूटर के लिए Binary Search ज़्यादा बेहतर है और मुझे भी इवेंचुअली कंप्यूटर बेनिफिट ही देगा, मेरा टाइम बचाएगा, तो मैं कहूँगा ठीक है एक मरतबा मेहनत करके Binary Search इंप्लीमेंट कर देता हूँ, बाद में तो आसानी ही आसानी। लिमिटेशन जैसे कि यहाँ लिखी हुई है, सॉर्टेड लिस्ट पे ही काम करता है और मिडल एलिमेंट का डायरेक्टली एक्सेसिबल होना ज़रूरी है। मिडल एलिमेंट का डायरेक्टली एक्सेसिबल होने का मतलब ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ एरे पे काम करता है, लिंक लिस्ट में ये काम नहीं करेगा। तो जब हम लिंक लिस्ट पढ़ेंगे तो तब बताऊंगा क्यों काम नहीं करेगा, लेकिन ये एरे पर ही काम करता है। ठीक, तो होपफुली इस लेक्चर में हमारे पास और कुछ नहीं है, लेकिन बिग ओ का आप रिव्यू ज़रूर कीजिए। अच्छा, इस लेक्चर में मज़ीद मैंने एग्जांपल्स रखी हुई हैं, लेकिन मैं इनको करके नहीं बता रहा। ये सिर्फ इसलिए रखी हैं कि आप जब पेपर पेंसिल अप्रोच यूज़ करेंगे, यानी पेपर पे जब हैंड रिटन करेंगे सोल्यूशन, तो आपको इस तरीके से करना है। आप हर स्टेप, ये मैंने यहाँ पे बताया हुआ है कि इनिशियली ये सिचुएशन है, आइट्रेशन वन के बाद ये है, वही एग्जांपल जो भी है मैंने आपको कराई है, यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल्ड के साथ हुई हुई है। ठीक है, हर चीज़ मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूँ, यानी in single, on single page यहाँ पे आपको पूरा सोल्यूशन मिला हुआ है। और यहाँ पे फाइनली लूप टर्मिनेट हो गई क्योंकि बिगिन लेस देन एंड नहीं रहा, तीनों इक्वल हो गए, देख लें बिगिन एंड मिड। ठीक है, और ये मुझे ये पता लग गया कि इस केस में मेरे पास रिजल्ट मिल गया। और सूरत में भी एक और एग्जांपल लिखी हुई है, इसको भी देख लीजिएगा। ठीक है, जो एग्जांपल्स मैंने आपको दो कराई हैं उसी से मिलती जुलती एग्जांपल्स हैं, लेकिन ये आपकी सिंगल पेज सोल्यूशन है ताकि आप सबको एक ही पेज पे देख सकें और आपको आइडिया हो कि जब आप पेपर पेंसिल पे सॉल्व कर रहे हैं तो आपको कैसे सॉल्व करना है। तो आप उस सूरत में ये वाली स्लाइड फॉलो करेंगे। ठीक है, दोनों सक्सेस के केस हैं, उसमें मैंने आपको एक फेलियर का केस भी करा दिया। ठीक है, तो इसकी डेप्थ में मैं नहीं जा रहा, आ, अब सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, आप समझ गए, मैंने आपको ईच एंड एवरी स्टेप्स बता दिया दो डेटा सेट की एग्जांपल्स के साथ। तो अब आप इसको भी ख़ुद सेल्फ स्टडी करके बात समझ सकते हैं कि क्या हो रहा है। तो चार एग्जांपल्स समझ लें कि आपके पास Binary Search की आ गई, दो मैंने करा दी हैं, तो आप लोगों पे छोड़ दिए, तो इसे आप काइंडली देख लीजिएगा। ठीक है, तो लेक्चर में मेरी तरफ से कंक्लूडेड है, अगर आप लोगों को कोई क्यूरी नहीं है तो फिर हम वाइंड अप करते हैं। ठीक है, लेक्चर से रिलेटेड मुझे लगता है किसी को कोई क्यूरी नहीं है। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।